स्टूडेंट, एक बार फिर से आपका हमारे यूट्यूब चैनल में स्वागत है। इस वीडियो में हम पढ़ने जा रहे हैं हरित क्रांति एवं उच्च उत्पादन वाली किस्मों का विकास। तो देखिए, हरित क्रांति खाद्यान्न उत्पादन से संबंधित है कि भारत में जब 1960 के दशक में उच्च उत्पादन देने वाली जो बौनी किस्में हैं वो लाई गई और उससे जो खाद्यान्न उत्पादन में ज़बरदस्त बढ़ोतरी दर्ज की गई, उसी को हम कहते हैं हरित क्रांति। तो हरित क्रांति के दौरान कौन कौन सी किस्में भारत में लाई गई और उनके क्या क्या नाम दिए गए हैं और वो किस्में हैं वो किस किस से खोजी गई है, तो वो अपन इस टॉपिक में देखने वाले हैं। तो देखिए, भारत एक कृषि प्रधान देश है। भारत की जीडीपी की लगभग 33 परसेंट आय तथा कुल जनसंख्या की लगभग बासठ परसेंट जनता को रोजगार कृषि से प्राप्त होता है। इसका मतलब है कि भारत की जो टोटल जीडीपी है, सकल घरेलू उत्पाद, उसमें 33 परसेंट जो योगदान है वो कृषि का है और टोटल जनसंख्या में बासठ प्रतिशत जन, जो जनसंख्या है वो प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष रूप से रोजगार के लिए कृषि पर निर्भर रहती है। इसका मतलब ये है, भारत की आज़ादी के बाद देश के सामने चुनौती बढ़ती हुई जनसंख्या के लिए पर्याप्त आहार उत्पादन करना था। और जब भारत की आज़ादी हुई तब ये एक बड़ी समस्या थी, क्योंकि आज़ादी के समय खाद्यान्नों की भारी कमी थी। तो ये एक प्रमुख चुनौती थी कि जो जनसंख्या बढ़ रही है या जो जनसंख्या है देश की, उसको पर्याप्त आहार कैसे उपलब्ध करवाया जाए। अतः सीमित कृषि भूमि होते हुए भी इसी भूमि से प्रति यूनिट उत्पादन को बढ़ाने की जरूरत थी। अब जो हमारे खेती योग्य ज़मीन थी वो तो उतनी ही थी, तो उस ज़मीन में ही हमें प्रति यूनिट यानी प्रति बीघा जो उत्पादन की दर है वो बढ़ाने की जरूरत थी। तो इसके लिए क्या किया गया, 1960 के दशक में गेहूं और धान की उच्च उत्पादन वाली किस्मों का विकास पादप प्रजनन तकनीकों की सहायता से किया गया, जिसके परिणाम स्वरूप खाद्य उत्पादन में अत्यधिक वृद्धि दर्ज की गई और इसे हम हरित क्रांति या green revolution कहते हैं। तो 1960 के दशक में मुख्य रूप से गेहूं और धान, जिसमें हरित क्रांति में सबसे ज़्यादा जो बढ़ोतरी दर्ज की गई थी वो गेहूं था और दूसरे नंबर पर धान। धान जो चावल होता है, यानी चावल जब उसके छिलकों में रहता है तो धान है, जब छिलकों से अपन चावल को निकाल लेते हैं तो वो चावल बन जाता है। तो गेहूं और धान की ज़बरदस्त बढ़ोतरी दर्ज की गई और उसी को हम कहते हैं हरित क्रांति। मतलब हरित क्रांति खाद्यान्न उत्पादन से संबंधित है और उसकी बढ़ोतरी से संबंधित है। अब देखिए, गेहूं और धान की किस्में अपन भारत देश के संदर्भ में इसकी तुलना करेंगे कि एक देखिए, ये एक अपन इसके एक तुलनात्मक चर्चा करते हैं कि 1960 और 2000 में एक हमारे पास एक डाटा है कि गेहूँ में 1960 में 11 मिलियन टन का उत्पादन हुआ और 2002 में वो बढ़कर हो गया पचहत्तर मिलियन टन, यानी बहुत ज़्यादा इसमें बढ़ोतरी दर्ज हो गई। और 1960 में ये था 35 मिलियन टन, जबकि 2000 में ये हो गया साढ़े नवासी मिलियन टन। तो 1960 के बाद में जैसे भारत में लगभग उन्नीस में हरित क्रांति अपने स्वरूप में आ गई थी, तो 2000 तक जब हरित क्रांति पूर्णतः विकसित हो गई थी तब तक खाद्यान्न के उत्पादन में बहुत ज़बरदस्त बढ़ोतरी हो गई थी। तो 11 से पचहत्तर मिलियन टन और 35 से साढ़े नवासी मिलियन टन, ये एक बहुत ज़्यादा बढ़ोतरी है गेहूँ और धान में। तो ये जो बढ़ोतरी हुई है, ये जो अत्यधिक वृद्धि हुई है, इसका प्रमुख कारण देखिए। तो भारत में खाद्यान्न उत्पादन में जो अत्यधिक वृद्धि का प्रमुख कारण क्या था? तो मतलब ज़मीन तो हमारे पास उतनी थी जितनी पहले थी। अब हमने क्या किया, गेहूँ और धान की अर्धवामन किस्मों का विकास किया। अर्धवामन जिसको अपन सेमी डोर्फ किस्में बोलते हैं, यानी ये लंबाई में ज़्यादा बड़ी नहीं थी, छोटी थी, और लेकिन इसकी जो उत्पादन क्षमता थी वो बहुत ज़्यादा थी। और इसकी विशेषता ये थी कि ये हवा और पानी में गिरती नहीं थी, क्योंकि भारत की जो देसी नस्लें थी वो लंबाई में बहुत ज़्यादा होती थी और हवा चलने या पानी देने के दौरान वो गिर जाती थी और उत्पादन पर बुरा असर होता था। तो इन किस्मों की विशेषता है कि ये हवा या पानी में गिरती भी नहीं है और उत्पादन भी बहुत ज़्यादा देती है। तो आजकल जो भी अपन गेहूँ और धान की किस्में देखते हैं वो लगभग गेहूँ और धान की अर्धवामन किस्मों का ही बोया जाता है। देखिए, मेक्सिको स्थित अंतर्राष्ट्रीय मक्का और गेहूँ सुधार केंद्र है, ये मेक्सिको में है। अंतर्राष्ट्रीय मक्का और गेहूँ सुधार केंद्र ये मेक्सिको में है, जिसको अपन international maize and wheat improvement centre कहते हैं। इसमें नोबेल पुरस्कार विजेता थे नॉर्मन ई बोरलॉन्ग। ये अमेरिकी कृषि वैज्ञानिक थे। इन्होंने ही गेहूँ की अर्धवामन किस्मों का विकास किया था, अतः इनको हम हरित क्रांति के जनक कहते हैं। तो जो नॉर्मन ई बोरलॉन्ग थे, नॉर नॉर्मन अर्नेस्ट बोरलॉन्ग इसका पूरा नाम था, नॉर्मन अर्नेस्ट बोरलॉन्ग, ये अमेरिका के एग्रीकल्चर साइंटिस्ट थे। इन्होंने क्या किया, मेक्सिको में जो एक बहुत बड़ा संस्थान है अंतर्राष्ट्रीय मक्का और गेहूँ सुधार केंद्र, उसमें इन्होंने काम किया और वहाँ पर इन्होंने गेहूँ की अर्धवामन किस्मों का विकास किया। अतः इनको हम कहते हैं हरित क्रांति का जनक। देखिए, फिर उन्नीस में गेहूँ की अर्धवामन किस्मों को उच्च उत्पादन एवं रोग प्रतिरोधक किस्मों जैसे सोनालिका व कल्याण सोना को पूसा नई दिल्ली भारत में भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान आईएआरआई के खेतों में उगाए गए थे। तो क्या हुआ, नॉर्मन ई बोरलॉग ने तो 1960 के लगभग ये किस्में विकसित कर दी थी। फिर उन्नीस में भारत में दो किस्में यहाँ पर गेहूँ की लाई गई और और उनको सबसे पहले उगाया गया नई दिल्ली का जो इंस्टीट्यूट है, भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान पूसा, वहाँ पर इन दोनों किस्मों को उगाया गया और फिर आई ए आर आई ने इनको सोनालिका और कल्याण सोना नाम दिया। ये गेहूँ की दोनों किस्में हैं और उच्च उत्पादन और रोग प्रतिरोधक किस्में हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर ये प्रश्न बन जाता है कि सबसे पहले गेहूँ की कौन सी किस्म भारत में आई थी, वो सोनालिका और कल्याण सोना थी, या सोनालिका कल्याण सोना किसकी किस्में है और किसने ये नाम दिया, तो ये भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान द्वारा दिया गया इनका नाम है। तो ये तो थी भारत में। इसके बाद में तो बहुत सारी और भी किस्में विकसित की जा चुकी है, लेकिन स्टार्टिंग में जब हरित क्रांति की शुरुआत हो रही थी तब सोनालिका और कल्याण सोना किस्में विदेशों से भारत में लाई गई थी। देखिए, धान की अर्धवामन किस्में जो सेमीडोर्फ किस्म है वो आई आर एट और ताइचुंग नेटिव फ़र्स्ट से विकसित किया गया था। धान यानी जो चावल की किस्में थी वो I R eight, I R का मतलब है इंटरनेशनल राइस इंस्टीट्यूट, एक फिलीपींस में एक बहुत बड़ा संस्थान है, वहाँ से ये विकसित हुई थी। और ताइचुंग नेटिव फ़र्स्ट ये ताइवान की किस्म है, अर्धवामन किस्म। तो भारत में जो किस्म विकसित की गई वो आई आर एट और ताइचुंग नेटिव किस्म से ही चावल की अर्धवामन किस्म विकसित की गई है। देखिए, आई आर एट ये अंतर्राष्ट्रीय चावल अनुसंधान संस्थान international rice research institute Philippines में विकसित अर्धवामन चावल की किस्म है। तो आई आर एट ये फिलीपींस में विकसित हुई है और वहाँ का जो इंस्टीट्यूट है अंतर्राष्ट्रीय चावल अनुसंधान संस्थान, उसमें ये विकसित हुई है आई आर एट. और दूसरी है दूसरी है Taichung native first, Taichung native first. ये देखो, ये ताइवान की विकसित चावल की अर्धवामन किस्में हैं। मतलब दोनों ही विदेशी किस्में थी, आई आर एट और ताइचुंग नेटिव फ़र्स्ट। तो उन्नीस सौ छियासठ में देखिए, तिरसठ में तो गेहूँ की आई थी और उसके तीन साल बाद यानी उन्नीस सौ छियासठ में, दो साल बाद में, तीसरे साल उन्नीस सौ छियासठ में इन दोनों किस्मों को यानी आई आर एट और ताइचुंग नेटिव फ़र्स्ट, इन दोनों किस्मों को भारत में प्रयोग में लाया गया और बाद में और अधिक अच्छा उत्पादन देने वाली अर्धवामन किस्मों जया तथा रत्ना को भारत में विकसित किया गया। इन किस्मों की भारत की जो हरित क्रांति थी उसमें महत्वपूर्ण भूमिका थी। अर्थात भारत में विकसित चावल के अर्धवामन किस्में कौन सी थी? वो जया और रत्ना। हालाँकि ये दोनों किस्में आई आर एट और ताइचुंग नेटिव फ़र्स्ट से विकसित है, लेकिन ये और ही अच्छा उत्पादन देने वाली किस्म थी और भारत में विकसित की गई थी और इसका नाम दिया गया जया और रत्ना। तो सोनालिका और कल्याण सोना तो थी गेहूँ की किस्में जो भारत ने नाम दिया है, और चावल की किस्में थी जया और रत्ना। देखिए, इसके बाद देखिए हमने कुछ नोट डाल के वो लिखा है कि भारत में प्रोफेसर एम एस स्वामीनाथन, जिसका, जिनका पूरा नाम है मैन कोम्बू संबा शिवन स्वामीनाथन, ये तमिलनाडु में जन्मे भारतीय कृषि वैज्ञानिक थे। इनको भारतीय हरित क्रांति का जनक कहते हैं। ये जो भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान नई दिल्ली है उसे जुड़े हुए थे, उसमें भी काम करते थे और इन्हीं की प्रयासों से नॉर्मन जो ई बोरलोंग थे इनके साथ एक कांटेक्ट में थे और फिर वहाँ से इन्होंने चावल और धान की जो किस्में हैं वो लाए थे और भारत में जो किस्में विकसित हुई है इन, इनमें भी इनका बड़ा योगदान था। देखिए इन्होंने नॉर्मन ई बोरलोंग के सहयोग से गेहूँ तथा धान की अनेक उन्नत किस्मों का विकास किया और इन्हीं के सहयोग से मैक्सिकन वैरायटी जो अर्धवामन किस्में थी का भारत में प्रवेश हुआ था। तो मेक्सिको की जो किस्में थी वो भारत में आई थी इनके प्रयास से, और फिर इसके बाद में भी भारत ने और अच्छी किस्मों का विकास धीरे धीरे कर लिया और आज अपन जो कृषि संस्थान है दिल्ली वाला वो बहुत सारी किस्मों का विकास कर चुका है और ये प्रयास लगातार जारी है। तो यहाँ से तो था हमारे गेहूँ और धान में ज़बरदस्त बढ़ोतरी, ये हमारी थी हरित क्रांति। देखिए गन्ने की भी कुछ किस्में विकसित कर ली है। गन्ने की एक किस्म का उदाहरण देते हैं। देखिए एक गन्ने की किस्म है सेक्रम बारबेरी और दूसरी किस्म है सेक्रम ओफिसिनेरम। तो ये जो सेक्रम बारबेरी है ये उत्तरी भारत में पैदा होता है, लेकिन इसमें जो शर्करा का अंश है यानी जो शुगर की मात्रा है वो कम है और उत्पादन क्षमता भी इसकी बहुत कम है। और इसकी विशेषता है कि इसका तना भी पतला है, तो तना पतला होने के कारण इसके अंदर उत्पादन क्षमता भी कम है। जबकि जो ये सेकेरम ओपिसिनेरम है ये दक्षिणी भारत में पैदा होता है, इसका जो शर्करा का अंश और उत्पादन क्षमता है वो ज़्यादा है, इसका तना भी मोटा है, लेकिन ये उत्तर भारत में ठीक से नहीं पनपता है। तो हम चाहते हैं कि ये सेक्रम ओपिसिनेरम उत्तरी भारत में भी हम इसका उत्पादन कर सकें। तो हमने क्या किया है, पादप प्रजनन टेक्निक के द्वारा इसकी एक संकर किस्म विकसित कर ली है। उस संकर किस्म में इन दोनों गन्ना का जो गुण है वो उस संकर किस्म में पहुंच गया है। तो देखिए जो गन्ने की संकर किस्म विकसित कर ली है उसका तना मोटा है और उच्च शर्करा अंश है उसमें और अधिक उत्पादन भी हो रहा है और ये उत्तरी भारत में भी आसानी से पैदा किया जा सकता है। तो सेक्रम बारबेरी और सेक्रम ओपिसिनेरम किस्मों से हमने गेहूं ये जो गन्ना है उसकी एक संकर किस्म बना ली है। इसी तरह से जो मोटे अनाज है जिनको अपन मिलेट बोलते हैं, भारत में मोटा अनाज वाले जो मिलेट फसलें हैं उनके विभिन्न किस्मों का सफलतापूर्वक विकास किया गया है। जैसे मक्का है, इसके अलावा ज्वार है, बाजरा है आदि पादप प्रजनन तकनीक से उनकी जल अभाव प्रतिरोधी एवं उच्च उत्पादन क्षमता वाली अनेक किस्में विकसित कर ली है। जो कि बाजरा और ये जो मक्का ज्वार है, ऐसी किस्में विकसित कर ली है जो बहुत ही कम पानी की उनको ज़रूरत पड़ती है और जल अभाव के लिए उच्च प्रतिरोधी किस्में हैं और बहुत अधिक उत्पादन भी देती है। तो ऐसी किस्में मोटे अनाज वाली भी भारत ने विकसित कर ली है। और आज भारत खाद्यान्न उत्पादन हो, चाहे मोटे अनाज हो, चाहे गन्ना की किस्में हो, वो भरपूर उत्पादन करता है। अगले वीडियो में हम और भी जो रोग प्रतिरोधक किस्में हैं और बाकी का जो चैप्टर बचा हो उसका अध्ययन करेंगे। Thank you.